अब वेल्कम हम मांट्रेप पर बात कर रहे हैं और आज हम चटवा मांट्रेप देखेंगे उसका नाम है दी- कॉंट्रस्ट इफेक्ट क्या होता है अभी देखते हैं थोड़ा सा इसी से पता चल जाएगा आप यहां पर दो सकल देख रहे हैं दोनों में ग्रे कलर स्क्वएर में सेम है लेकिन लाइट बेग्राउंड पे डार्क दिख रहा है और डार्क बेग्राउंड पे लाइट दिख रहा है तो जब हम किसी चीच से या किसी इवेंट से किसी की तुर्ना करते हैं तो हमारा पर्शेप्शन बदल जाता है इसको हम कह सकते हैं वस्तू अघटना का ल कि जिससे की आपका कंपेर करने से वह अलग लगता है कंपेर करने से वह एकदम फरक हो जाता है तो यहां पर बहुत सारे एक्जमपल है इसको हम आगे डिटेल में भी देखेंगे उसके बाद में दूसरा आएगा वो सकता है वो उतना प्रभावसाली ने हो लेकिन आपको वो जितना प्रभावसाली है उसे कम लगेगा तो इसका मतलब है कि हमारा जज्जमेंट गलत हो जाएगा अभी आपके सामने अगर और और हुंडा है तो हुंडा आपने अपने बहुत अच्छी गाड़ी है लेकिन और आडी के सामने थोड़ी फिकी पड़ जाएगी और का वैल्यू कम हो जाएगा हालाकि उसका कोई वैल्यू वैसे कम नहीं हुआ हमारे परसेप्शन में कम होएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एकी light color का background अलग-अलग color के साथ रखा गया तो कैसे बदल जाता है तो box number one में आपको लगता है कि वो dark है, दूसरे में लगता है बहुती light है, तिसरे में लगता है medium है, यहाँ round में भी आप देख सकते हो, तो किसी भी चीज होने से दूसरे चीज़ पे उसका फरक पड़ता है, अब यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे circle है, तो जो यह circle है green वाला और जो blue वाले circle है, तो green वाला circle दोनों में same है, लेकिन यहाँ पे वो छोटा लग रहा है, और जो छोटे वाले blue circle है, उसमें वही circle बड़ा लग रहा है, तो इसको हम कहते हैं contrast effect, यहाँ पे आप देख रहे हो, तीन toy tray गाड़ी है, fire brigade की गाड़ियां है, और उसमें एक में बहुत बड़ा आदनी बेटा है, एक में छोटा है, तीसरे में बच्चा है, तो हमको बच्चे की गाड़ी सही लगती है, तो contrast effect जो है, आप किस तरह से चीजों को देखते हैं, और उस पर क्या decision लेते हैं, इसमें फरक पड़ता है, इसकी वज़े से कोई चीज को आप underestimate कर सकते हैं, किसी को आप और estimate कर सकते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं, शेर के सामने जेबरा बहुत ही छोटा दिखाई दे देता है, लेकिन जेबरा बिल्ली के सामने बहुत बड़ा ही दिखाई देता है, तो किस के सामने किस को रखा है, उससे हमारे perception में फरक पड़ता है, इसके लिए जरूरी है कि हमको हर चीज उसके अलग context में देखना चाहिए, यानि जिराफ को अलग context से देखना है, बिल्ली हो सकते हैं, हम हर चीज को अलग-अलग उसके merit पर हमको check करना चाहिए, जैसे सुई और तलवार, कोई काम सुई कर सकती है, तलवार भी नहीं कर सकती है, और कोई काम अगर सुई से हो सकता है, तलवार से करने जाएंगे, तो पूरा घड़बड हो जाएगा, तो हर चीज का अपना एक merit है, आपको उसके सबसे देखना चाहिए, किसी के influence में आके या प्रभाव में आके अपना perception बदल सकता है, इस बात के ध्यान रखना चाहिए, जिससे कि क्या होगा, हम चीजों को सही माने में देख पाएंगे, उसका सही मुल्यांकन कर पाएंगे, और हम सही decision ले पाइस गिंगे, तो भाईयों वैनों थैंक्यू, यह contrast effect है, यह हमारे life में बहुत use होता है, लोग इसको अलग-अलग तरीके से use करते हैं, हमारे decision को influence करने के लिए, हमको इस पे सतक रहना है, और contrast effect अस सिकार नहीं होना है, धन्यवाद.